नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। देश के सबसे स्वच्छ शहर में त्योहारों पर बिगड़ी आबोहवा सुधारने के लिए सख्ती के साथ कुछ अहम बिंदुओं पर साझा प्लान तैयार किया गया है। मंगलवार को नगर निगम, Traffic Police और प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की अहम बैठक हुई। इसमें कचरा जलाने पर दस हजार रुपए जुर्माना लगाने के साथ ही ऐसे मामले में नगर निगम कर्मचारी शामिल पाया गया तो नौकरी से बाहर कर दिया जाएगा। मालूम हो कि अगस्त माह में ही स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के 10 लाख से ऊपर आबादी वाले शहरों में Indore एक सौ सत्तासी अंकों के साथ पहले नंबर पर घोषित हुआ था, लेकिन बीते कुछ माह से शहर की वायु गुणवत्ता चिंताजनक हालात में पहुंच गई है। चौतरफा सवालों के बीच अब जिम्मेदार नए प्लान के साथ मैदान में उतरेंगे। निगम कमिश्नर हर्षिका सिंह ने बताया कि नगर निगम ने वायु प्रदूषण पर नियंत्रण के कार्यों की मंगलवार को समीक्षा की। बैठक में अपर आयुक्त सिद्धार्थ जैन, प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के Sanjay Jain, additional DCP Arvind Tiwari, clean air catalyst की टीम सहित अन्य अफसर मौजूद थे। बैठक में तय किया कि मैकेनाइज्ड स्वीपिंग के दौरान धूल के कण वातावरण में न मिले, बिल्डिंग मटेरियल और मलबे को वाहनों में ले जाते समय ढांक कर ले जाना अनिवार्य होगा। कंस्ट्रक्शन के वक्त सभी साइट्स पर ग्रीन नेट से कवर करना अनिवार्य होगा। रेड लाइट होने पर वाहनों के इंजन ऑफ करने और भट्टी फ्री मार्केट का संचालन करने के लिए लोगों को अलर्ट करना है। क्लीन एयर कैटलिस्ट के तहत एयर क्वालिटी इंडेक्स निगरानी के लिए शहर में स्थापित नए उपकरण और स्वच्छ वायु संबंधी प्रावधानों को आकार देने के लिए उपयोगी डाटा को सेंट्रल Pollution Control Board के पोर्टल पर अपलोड करने के निर्देश दिए गए हैं।